आज हम डिसकस करेंगे exercise 52 exercise 52 में आपको question number 1, 2, 3 और 4 करना है जो चिये चारो question है उनको हम एक-एक पार्ट मुका समझेंगे बाकी कि आपको खुद से करने है question number 1 जो है उसमें आपको जो number given है वो decimal का number है question number 2 में भी 3 में और 4 में जो question number 1 है उसमें आपको उस number को round off करना है to nearest 1 round off करना है number को to nearest 1 हमने previous videos में exercise 51 में number को round off करना सीखा है लेकिन वो number बिना decimal का था यहाँ पे number है decimal का और उसको round off करके लिखेना है to nearest 1 फिर second question में हमें number को एक decimal place तक correct लिखना है third में दो decimal place तक correct लिखना है और fourth जो question है उसमें 3 decimal place तक number को correct right करना है तो देखते हैं किस प्रकार करते हैं round off करना है nearest one दो चीज़े ध्यान रखेंगे 0, 1, 2, 3, 4 यह एक group है 5, 6, 7, 8, 9 यह बिटा second group है जब कभी decimal का number हो कहे round off कर यह nearest one means decimal से पहले जो decimal के बाद का number है जैसे 3 इसको आपको देखना है अगर यह इस group से हो तो बिटा यह 6 agities रहेगा और यहाँ पर 0 लगेगा अगर यह first group से हो इसका B देखिए है 2.7 इसको भी round off करना है nearest one तो बिटा आप ध्यान देगे यह second group से है यहाँ पर देखो point के बाद का number तो इस 2 का 1 increase होगा 3.0 फर्स्ट group से हो तो 6.0 नमबर में कोई चेंज नहीं होगा 6 का 6 0 लगे second group से हो तो इस number में एक increase होगा 3.0 इस तरह आप number को round off करेंगे to nearest one अगर decimal का number है second question है नविटा नमबर गिवन है 3.74 इस number को second question में इसको one decimal place तक correct right करना है one decimal place अब decimal place क्या होता है पिटा point के बाद ये जो number है जिनकी place है ये first place पे है ये second place पे है और कोई number होता तो वो third place पे होता तो ये one decimal place तक हमें इसका correct पता करना है right करना है one decimal place तक यानि हमें इसको ऐसे लिखना है 3.7 ये ऐसे इतना ही लिखना है इसको one decimal place तक और वो correct रूप में कैसे लिख सकते हैं पिटा देखो हमें इसके बाद का number देखना है क्या है four first group से है तो पिटा 3.70 इस number में कोई change नहीं होगा second group से होता तो इस number में एक increase होता देखे इसका 8.36 one decimal place तक correct right करना है तो इसके आगे का number देखी क्या है 6 second group से है तो यहां पिए क्या होगा बेटा 8.40 इस तरह आप इसको one decimal place तक correct right कर जकते है यह जो zero है इसको आप decimal के बाद zero को आप हटा सकते है तो यह ऐसे आजाएगा 8.4 यह 3.7 कैसे आजाएगा 3.7 ठीक है वन decimal place तक correct है यह यह one decimal place तक correct है बात करें क्यूश्य नंबर थिरी गी इसमें बिटा आपको नंबर को two decimal place तक correct right करना है 0.706 तो two decimal place कहां होते हैं यह one decimal place यह two decimal place इसके बाद का नंबर देखेंगे क्या है second group से तो पिटा आप क्या write करोगे 0.7 जीरो का क्या बनेगा two decimal place तक यह correct है बी देखेंगे बिटा इसका 5.238 two decimal place तक right करना है तो इसके बाद का नंबर क्या है eight second group से तो पिटा यह five point two four एक बढ़ेगा इसमें यह two decimal place तक correct है बात करें कि इसके नंबर four की 0.7 894 इसको पिटा three decimal place तक correct right करना है तो पिटा इसके बाद का नंबर देखना three decimal place के बाद क्या है four first group से तो पिटा यह आएगा 0.789 इसमें कोई change नहीं होगा three decimal place तक correct है बी देखें इसका two point one six three five two point one six three five three decimal place तक correct right करना है नंबर क्या है five second group से है two point one six three का क्या बनेगा four यह बीटा three decimal place तक correct right है बीटा इस परकार आपको exercise 52 का question number one two three four वो सभी पार्ट आपको करने है मैं इसकी what's up पे आपको exercise भी डाल दूँगा वहाँ पे और उसकी answer sheet भी आपको मिल जाएगे तो आप question को करें answer को match कीजिए और अपनी note book में सभी के question लोगो note करें